Hello everyone, my name is Gaurav, welcome to the ScoreShala. ScoreShala के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सबको पता है, हम यहाँ पर 11 चैप्टर Mensuration को देख रहे हैं। आज के वीडियो लेक्चर्स के अंदर हम बात करें बेसिकली 11.2 एक्सरसाइज को देखने वाले हैं। ये टोटली आपके पास जो आपके पास पॉलीगन्स थे उनके एरिया के ऊपर डिपेंडेंट है। क्लियर? तो आप देखिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है, the shape of the top surface of a table is trapezium. मतलब आपके पास बात करें यहाँ पर एक टेबल है, उस टेबल के ऊपर टॉप लगा हुआ है। जैसे कि आपके पास एक स्टडी टेबल होती है, उसके ऊपर जो टॉप लगा होता है उसके बारे में बताया गया है। जो शेप आपके पास टेबल के टॉप की बोली गई है वो किसकी है, यहाँ पर ट्रेपेजियम शेप के अंदर है। अब यहाँ पे क्या पूछा गया है, जरा बात करें यहाँ पर, find its the area, is the parallel side are the 1 metre and 1.2 metre. देखिए इसका एरिया हमें फाइंड आउट करना है, इसकी जो दोनों पैरेलल साइड्स है उसका जो आपके पास लेंथ दे रखी है 1 मीटर एंड 1.2 मीटर दे रखा है। बात करें and the perpendicular distance between them is equal to 0.8, मतलब इसका जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो कितना है, 0.8 मीटर है। क्लियर? आपको इसका एरिया निकालना है। तो बात करें, देखिए आपके पास जो पैरेललोग्राम्स होता है उसके पैरेललोग्राम्स के अंदर जो पैरेलल साइड्स होती है इनका नाम हम क्या देते हैं, ए एंड बी। जैसे कि आपने फॉर्मूले के अंदर देखा होगा, फॉर्मूले के अंदर क्या देखा कि आपके पास ये जो लेंथ होती है इसे हम क्या बोलते हैं, ए बोलते हैं, और ये जो आपके पास लेंथ होती है इसे आप क्या बोलते हैं, बी बोलते हैं, और ये जो परपेंडिकुलर हाइट होती है इसे आप क्या बोलते हैं, एच बोलते हैं। और बात करें यहाँ पे एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम के केसेस के अंदर, तो मैं बात करूं यहाँ पे एरिया ऑफ, यस मैं बात करूं किसके बारे में, ट्रेपेजियम के बारे में बात करूं तो एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम आप क्या लिखते हैं यहाँ पर, एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम होता है वन बाई टू, या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं हाइट इनटू जो आपके पास पैरेलल साइड्स है A plus B, yes A plus B divide by आप क्या करते हैं टू, मतलब पैरेलल साइड्स का सम करके डिवाइड बाय टू करना है और इनटू आपको क्या करना है, हाइट से मल्टीप्लाई करना है। ये हमने किससे पढ़ा था यहाँ पर, एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम के केसेस के अंदर डिस्कस किया था। अब जरा बात करें यहाँ पर तो हमें इसका एरिया निकालना है, तो देखिए मैं एरिया निकाल रहा हूँ, इसका कैसे निकाल सकते हैं, हाइट के बारे में बात करें तो हाइट कितना है 0.8 है, तो मैं हाइट की जगह रख रहा हूँ 0.8, मल्टीप्लाई कर रहा हूँ ए प्लस बी की, मतलब आपका क्या हो गया one plus one point two, yes, और डिवाइड में आपके पास क्या है यहाँ पर 2 है। क्लियर? अच्छा देखिए यहाँ पे बात करें यूनिट के बारे में, तो यूनिट यहाँ क्या चल रही है, देखिए यहाँ पे मीटर चल रही है, यहाँ पे भी मीटर है और यहाँ पे भी आपके पास क्या है मीटर है। देन इसका मतलब क्या होगा, आपके पास जो यूनिट होगा वो आपके पास क्या होगा, मीटर स्क्वायर हो जाएगा। यस, क्योंकि हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, एरिया के बारे में, और एरिया के अंदर जो यूनिट होती है वो यूनिट स्क्वायर हो जाती है। यस, ओके, अब बढ़े आगे यहाँ पर देखिए क्या रिजल्ट निकला है, यहाँ पर बात करें, देखिए टू वन जा टू हो गया, टू फोर जा आपके पास क्या हो गया एट हो गया, तो मतलब जीरो पॉइंट फोर हो गया। तो यहाँ से रिजल्ट कितना आया जीरो पॉइंट फोर इंटू आपके पास लगेगा, इन दोनों का क्या करें हम यहाँ पर एडिशन करें तो ये कितना हो जाएगा टू पॉइंट टू हो जाएगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा बात करें तो टू पॉइंट टू हो जाएगा। रिजल्ट की बात करें देखिए फोर टू जा कितना हो गया यहाँ पर एट हो गया। एक काम करें पॉइंट से पॉइंट पहले हटा देते हैं, ये सारे पॉइंट हटा देते हैं, तो यहाँ से पॉइंट हटाया यहाँ पे लगा टेन, यहाँ से पॉइंट हटाया यहाँ लगाया मैंने टेन, ओके। फिर बात करें देखिए फोर टू जा कितना हो गया यहाँ पर बात करें एट हो गया, फिर बात करें फोर टू जा आपके पास क्या हो गया यहाँ पर एट हो गया, डिवाइड में बात करूँ तो आपके पास क्या हो गया हंड्रेड हो गया। जैसे ही आप यहाँ पर रिजल्ट की बात करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा zero point eight eight metre square आपके पास रिजल्ट आ जाएगा। आई थिंक क्लियर समझ आ चुका होगा किस तरह से करना है। बहुत सिंपल क्वेश्चन होता है, सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, फॉर्मूला लगाना है और रिजल्ट निकालना है। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर।
चले आगे यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, जरा डिस्कस करें। तो अगला क्वेश्चन ये रहा, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, the area of the trapezium is 32 centimetre, 34 centimetre. तो देखिए यहाँ पे ये जो ट्रेपिज्म दे रखा है, इस ट्रेपिज्म का हमें क्या दे रखा है, एरिया दे रखा है। यस, इस ट्रेपिज्म का क्या दे रखा है, एरिया दे रखा है, और वो कितना है, 34 सेंटीमीटर स्क्वायर आपको यहाँ पे एरिया दे रखा है। Okay, and the length of one of the parallel side is the 10 centimetre. देखिए यहाँ पे एक साइड की जो यहाँ पर लेंथ दे रखी है वो कितनी है, 10 है। तो मान लेते हैं ये आपके पास क्या दे रखी है, आपके पास 10 सेंटीमीटर दे रखी है। अभी हम मान रहे हैं ये 10 है, हो सकता है इससे आने वाली जो लेंथ होगी वो इससे ज्यादा होगी, तो उस केसेस के अंदर हम इसको यहाँ पे 10 मान लेंगे और उसको यहाँ पे मान लेंगे। अभी अज्यूम कर रहे हैं कि यही आपके लिए क्या है, यहाँ पर 10 है। बात करें यहाँ पे देखिए हाइट इज इक्वल टू कितना दे रखा है, 4 सेंटीमीटर दे रखा है। तो ये हाइट क्या कहलाती है, यहाँ से यहाँ तक की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो आपके लिए क्या कहलाती है, हाइट कहलाती है, और ये कितनी है, 4 सेंटीमीटर है। अब हमें क्या पूछा है, find the length of the parallel side. Parallel side का मतलब ये जो साइड है आपको इसकी क्या निकालनी है, लेंथ निकालनी है। मतलब बात करें यहाँ पे ये जो वैल्यू है ये हमें फाइंड आउट करनी है। क्लियर कर सकते हैं, बहुत ईजी है। मैं बात करूं किसके बारे में, एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम के बारे में। यस, किसके बारे में बात करूं, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम के बारे में बात की जाए यहाँ पर, तो वो आपके लिए क्या होता है, बात करें one by two height into perpendicular जो पैरेलल जो साइड होती है उनका सम, मतलब ए प्लस बी का सम हो जाता है। क्लियर। अच्छा देखिए यहाँ पे बात करें तो देखिए आपका रिजल्ट क्या रहा है, वन बाय टू। हाइट की बात करें तो हाइट कितना है आपके पास यहाँ पर 4 सेंटीमीटर है, तो मैंने हाइट की जगह 4 रख दिया इंटू ए की जगह, तो अभी हमने इसको क्या माना है, ए माना है, और इसको क्या मान रहे हैं हम यहाँ पर, बी मान रहे हैं। तो यहाँ पर आपके पास क्या होगा, ए प्लस क्या हो जाएगा, 10 हो जाएगा आपके पास यहाँ पर, और ये पूरी वैल्यू किसके इक्वल है, 34 के इक्वल है। तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, 34 के इक्वल कर दिया। क्लियर समझ आ रहा है यहाँ पर। अब जरा सॉल्व करें यहाँ पर, देखिए टू वन जा टू हो गया, टू टू जा आपके पास क्या हो गया, 4 हो गया। क्लियर, ये 2 यहाँ पे मल्टीप्लाई में है, इक्वल टू किस तरफ आएगा तो किस बन जाएगा, डिवाइड में। तो रिजल्ट क्या आ रहा है देखिए यहाँ बात करें, A plus ten is equal to thirty four divide by आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे 2 हो जाएगा। टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू टू जा आपके पास यहाँ पे देखिए टू वन जा टू हो गया, यहाँ पर टू वन जा टू, टू सेवन जा कितना हो गया, 14 हो चुका है। तो यहाँ पर जो रिजल्ट आया है, मतलब बात करें A plus ten is equal to आपके पास कितना हो गया, यहाँ पर बात करें 17 हो चुका है। ये प्लस का 10 है, इक्वल टू किस तरह जाएगा तो किसमें बन जाएगा, माइनस के 10 में बन जाएगा। तो यहाँ बात करें ए इज इक्वल टू कितना हो गया, 17 माइनस 10 हो गया, और ये कितना आएगा यहाँ पर बात करें 7 आ जाएगा। अच्छा देखिए यूनिट की बात करते हैं क्योंकि यूनिट जरूरी है, यूनिट सबके अंदर लगी है तो इसके पीछे भी लगेगी। देखिए यहाँ बात करें तो यहाँ सेंटीमीटर स्क्वायर आपके पास आ रहा है, यहाँ बात करें तो सेंटीमीटर आ रहा है, यहाँ बात करें तो भी सेंटीमीटर आ रहा है, तो इसकी जो यूनिट है वो भी आपके क्या आएगी, यहाँ पर सेंटीमीटर आने वाली है। तो ये यूनिट क्या हो जाएगी, बात करें यहाँ पर सेंटीमीटर हो जाएगी। आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा किस तरह से करना है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, यस, इसी तरह के सिंपल सिंपल देखने को मिलते हैं। तो चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला है, यहाँ पर बात करें length of the fence finance of the trapezium shapes of field ABCD. तो यहाँ पे बात करें तो एक एबीसीडी आपके पास क्या है, एक तरह की फील्ड है आपके पास यहाँ पर, उसकी टोटल आपके पास जो लेंथ बोली गई है वो कितनी है, 120 मीटर्स है। क्लियर। अब यहाँ पे क्या बोला है, if BC is equal to 48, CD is equal to 17, AD is equal to क्या है, 40 मीटर्स है। Find the area of this field, मतलब आपको यहाँ पर इसके एरिया का क्या निकालना है, यहाँ पर फील्ड का एरिया निकालना है। लिखा है side A B is the perpendicular to, to the parallel sides of the, यहाँ पे बोला है एडी एंड बीसी, मतलब एडी और जो बीसी है वो क्या है, पैरेलल साइड्स हैं, और उसके बीच में आपके पास परपेंडिकुलर साइड दे रखी है, और वो कौन सी आपके पास ए बी है। मतलब आपके पास जो स्ट्रक्चर्स है, यस मैं स्ट्रक्चर बनाना चाहूँ क्योंकि स्ट्रक्चर से ही मेरा काम बनेगा यहाँ पर, तो मैं स्ट्रक्चर बनाना चाहूँ तो स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से बनेगा। ये आपके पास क्या है, एक ट्रेपेजियम दिखेगा आपको कुछ इस तरह से। यस मैं बात करूँ आपके जो ट्रेपेजियम दिखेगा वो कुछ इस तरह से दिखेगा यहाँ पर, ये आपके पास टोटल ट्रेपेजियम हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, इसका नेमिंग देना पड़ेगा, तो नेम देते हैं यहाँ पर। तो मैं देखिए बात करता हूँ नेम के लिए, तो नेम आपके पास क्या एबीसीडी है, तो आप यहाँ पर देखिए आपके पास बोला गया है यहाँ पर जो ए बी है वो परपेंडिकुलर साइड है, ए बी परपेंडिकुलर साइड है आपके पास, तो यहाँ पर आप ए मान लें और यहाँ पे आप क्या करें बी मान लें। क्लियर। उसके बाद आपके पास ये सी हो जाएगा, देन आपके पास क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ओके, और यहाँ परपेंडिकुलर बनाऊं तो ये दोनों आपके पास क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर साइड्स हो जाएगी। क्लियर। अब जरा देखिए हमें कौन कौन सी यहाँ पर डिस्टेंस दे रखी है, हम उनका यूज करते हैं और रिजल्ट निकालते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूं, देखिए बीसी दे रखा है कितना, 48 मीटर, तो ये बीसी आपके पास हो गया, यहाँ पर बात करें 48 आपके पास क्या हो गया, मीटर हो गया। बात करें यहाँ पर देखिए एडी, अच्छा देखिए बीसी आपके पास ज्यादा है, एडी आपके पास कम है, तो आपको इसको रिवर्स करना पड़ेगा। क्लियर, मतलब हमारा जो ट्रेपिज्म है वो हमने थोड़ा डायरेक्शन गलत बना दी है, तो हमें इसको क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं देखिए बी और यहाँ पर सी, बी सी दे रहा हूँ, तो ये आपके पास हो गया बी एंड सी। यस, यहाँ पे बात करें ये हो गया A, then B, then C and ये आपके पास हो गया डी। क्लियर, इस तरह से बना हुआ है। अब जरा बात करें, देखिए आपका जो बीसी है वो कितना है, 48 है, तो बीसी को मैंने बना दिया 48, आपके पास क्या बना दिया, सेंटीमीटर बना दिया, ओ सॉरी मीटर है, तो ये लीजिए मीटर बना दिया मैंने यहाँ पर। अब बात करें देखिए सीडी के बारे में, तो सीडी आपके पास कितना दे रखा है, जरा बात करें तो सीडी आपके पास 17 मीटर दे रखा है, तो ये रहा सीडी, ये आपके पास कितना है, 17 मीटर दे रखा है। क्लियर। उसके बाद बात करें आपके पास जो एडी है वो कितना दे रखा है, 40 मीटर दे रखा है, तो एडी आपके पास हो गया यहाँ पर 40 मीटर। क्लियर। और जो आपके पास देखिए परपेंडिकुलर साइड दे रखी है वो एबी है, मतलब ये जो परपेंडिकुलर साइड है वो आपके पास क्या है, एबी है। अब हमें क्या निकालना है, इसका एरिया फाइंड आउट करना है, area of the trapezium find out करना है। देखिए एरिया ऑफ द ट्रेपेजियम का फॉर्मूला की याद करें तो आपके पास फॉर्मूला क्या होता है, one by two height into जो पैरेलल साइड्स होती है आपके पास उसका क्या करना पड़ता है, सम करना पड़ता है। देखिए पैरेलल साइड्स आपके पास दोनों मिल चुकी है, बट बात करें हाइट के बारे में तो हाइट इसकी अभी हमें नहीं पता है, ये हमारे लिए क्या है, अननोन है। तो पहले हमें हाइट निकालनी पड़ेगी, और हाइट कैसे निकाल सकते हैं, तो हाइट निकालने के लिए हमें देखिए टोटल लेंथ आपके पास बोल रखी है, मतलब आप यहाँ से ए से स्टार्ट करें और घूम फिर कर आप कहाँ पर आ जाए, वापस ए पर आ जाए, मतलब ए से बी भी गए, बी से सी पे गए, सी से डी पे गए, डी से वापस ए पर आ जाते हैं। तो जो टोटल आप कवर अप करते हैं वो कितना है, 120 है, वो कितना आपके पास 120 है। देन इस 120 का यूज करते हुए हम यहाँ पर क्या निकाल सकते हैं, ए बी वैल्यू निकाल सकते हैं।
क्लियर? यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, ए बी वैल्यू निकल जाएगी, और जब ए बी निकल जाएगी तो एरिया भी निकल जाएगा। तो स्टार्ट करें यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ पर ए बी को फाइंड आउट करूंगा। अब ए बी को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, तो देखिए मेरे को ए बी निकालना है तो मैंने ए बी लिखा, प्लस यहाँ पे बात करते हैं बी सी के लिए। Yes, A B plus B C plus मैं बात करूं यहाँ पर सी डी प्लस बात करूं यहाँ पर क्या है डी ए, इन सभी का सम आपके पास कितना होता है, यहाँ पर 120 आपके पास मीटर लिखा हुआ है। क्लियर? अच्छा बात करें ए बी हमें निकालना है तो ए बी प्लस बी सी की वैल्यू कितनी है आपके पास बात करें तो बी सी आपके पास है 48 प्लस यहाँ बात करें सी डी के बारे में तो हो गया 17 प्लस यहाँ पे हो गया 40 इज इक्वल टू आपके पास कितना हो गया 120। क्लियर? ओके, अब यहाँ पे वैल्यू रखें, देखिए रिजल्ट कितना आ रहा है यहाँ बात करें तो देखिए A B is equal to आपके पास कितना आ रहा है जरा बात करें तो ये हो गया 120 माइनस साइन के साथ, इन सभी का सम करना है और ये सब कहाँ जाएगा, उस तरफ जाएगा माइनस साइन के साथ। देखिए सम कितना आ रहा है यहाँ पर, सेवन टू जा कितना हो गया फोर्टीन, फोर्टीन और वन कितना हो गया फिफ्टीन, फिफ्टीन का फाइव हो गया, कैरी लग गया आपके पास वन, फोर और फोर हो गया एट, एट और यहाँ पे हो गया नाइन, नाइन और वन हो गया यहाँ पर टेन, तो ये हो गया वन जीरो फाइव। और रिजल्ट की बात करूँ तो कितना आ रहा है देखें, जीरो में से फाइव को लेस किया आपके पास हो गया यहाँ पे फाइव, देन आपके पास बात करें यहाँ पे हो गया वन, वन माइनस जीरो करेंगे तो आपके पास कितना होगा वन, तो ये आपके पास हो गया फिफ्टीन। तो बेसिकली बात करें आपका रिजल्ट कितना आ रहा है जरा बात करें तो वो आपके पास कितना है फिफ्टीन आ रहा है। मतलब जो आपके पास ए बी अभी तक नहीं पता थी वो अब आपके पास वैल्यू कितनी आ चुकी है फिफ्टीन आपके पास मीटर आ चुकी है। ओके, अब बात करेंगे इसके एरिया के बारे में। अब इसका एरिया निकालना आसान है, तो मैं बात करूं यहाँ पे किसके बारे में, एरिया ऑफ, यस मैं बात करूं यहाँ पर एरिया ऑफ ट्रेपेजियम के बारे में बात करें यहाँ पर तो वो कितना होता है बात करें one by two height into आपके जो पैरेलल साइड्स हैं, यस आपके पास बात करें A plus B, yes A plus B का आपके पास सम होता है। यस बात करें ए कौन सी है तो ए आपके पास ये है, बी की बात करूं तो बी आपके पास ये है, एंड देन हाइट के बारे में बात करें तो हाइट आपके पास ये है। क्लियर? वैल्यू रखे रिजल्ट निकालें तो बात करते हैं यहाँ पर, देखिए one by two as it is आ रहा है यहाँ पर, हाइट अभी अभी निकाली कितना है फिफ्टीन है, और मल्टीप्लाई का साइन लगेगा यहाँ पर। यस मैं बात करूँ क्या लगेगा, मल्टीप्लाई का साइन लगेगा। ए प्लस बी की बात करते हैं, ए कितना है फोर्टी, बी कितना है फोर्टी एट, तो फोर्टी प्लस फोर्टी एट तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी प्लस कितना हो जाएगा फोर्टी एट हो जाएगा। यूनिट की बात करें, यूनिट सबसे इंपॉर्टेंट चीज है तो वो हो जाएगा मीटर स्क्वायर। यस यूनिट कितना हो जाएगा आपके पास मीटर स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर? देखिए क्या रिजल्ट आ रहा है यहाँ पर, वन बाई टू इंटू बात करूं यहाँ पर फिफ्टीन इंटू इनका सम कितना आ रहा है आपके पास यहाँ पर फोर और फोर कितना हो गया एट, और यहाँ पर हो गया एटी एट। कैंसिल आउट करें तो यहाँ पर आपके पास हो जाएगा फोर्टी फोर और यूनिट आपके पास चल रही है मीटर स्क्वायर। यस फोर्टी फोर को आपको मल्टीप्लाई करना है किससे, फिफ्टीन से। फाइव फोर जा कितना हो गया ट्वेंटी, ट्वेंटी का जीरो कैरी लग गया आपका टू। यस फाइव फोर वन जा फोर और four seven four five four six. Yes आपका सिक्सटी आ चुका है। क्लियर? बात करें यहाँ पर तो फिफ्टीन फोर या कितना होता है आपके पास बात करें तो हो गया सिक्सटी, तो ये हो गया sixty. Clear? Zero six and six, तो कितना आ गया सिक्स सिक्स जीरो। तो यहाँ पर रिजल्ट कितना आ गया double six zero metre square आपके पास फाइनल रिजल्ट आ गया। क्लियर समझ आ रहा है यहाँ पर? तो इस तरह से भी आपके पास क्वेश्चन आ सकते हैं, तो उस क्वेश्चन को किस तरह से डील करना है आई थिंक आपको क्लियर समझ में आ चुका होगा।
क्लियर? बढ़े आगे क्वेश्चन के ऊपर, आई थिंक चले आगे यहाँ पर। तो चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर जो फोर है वो हमसे यहाँ क्या कह रहा है जरा देखें। The diagonal of the quadrilateral shapes in the shape field is the 24 meters and the perpendicular drop it on the form of the remaining opposite vertex and the 8 meter and 30 meter. Find the area of the field. देखिए इस तरह का आपके पास एक क्वाड्रिलेटरल दे रखा है। इस क्वाड्रिलेटरल के अंदर बात करूं आपके पास तो इसकी जो परपेंडिकुलर लेंथ है वो 13 मीटर दे रखी है। यहाँ बात करें तो यहाँ पे 8 मीटर दे रखी है। ओके, यहाँ से यहाँ तक की जो टोटल डिस्टेंस है आपके पास दे रखी है वो कितना है, 24 मीटर है। देखिए इस तरह का जो क्वाड्रिलेटरल्स है इसके बारे में हमने डिस्कस कर रखा है यहाँ पर, और इसके बात करूं यहाँ पर इसके एरिया का जो फॉर्मूला है वो भी हमने देख रखा है। क्लियर? ये कैसे देखा था हमने यहाँ पर, हमने इसके बारे में डिस्कस किया था, तब हमने बताया था कि ये आपके पास दो ट्रायंगल से मिलकर बना है, एक अपर ट्रायंगल है और एक आपके पास क्या है, लोअर ट्रायंगल है। इन दोनों ट्रायंगल्स के आपके पास क्या हो रहा है, एरिया को एडिशन किया जा रहा है, तब जाके आपके पास क्या बन रहा है, इसका टोटल एरिया बन रहा है। आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा यहाँ पर। यस, यदि आपने लास्ट वाला वीडियो लेक्चर्स नहीं देखा है तो प्लीज लास्ट वाला वीडियो लेक्चर्स कवर देख लें। यस, उससे क्या होगा, आपके जो कंसेप्ट है इससे रिलेटेड, क्वाड्रिलेटरल के एरिया से रिलेटेड, वो आपके क्या होंगे यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। ओके, अब मैं बात करता हूं इसके बारे में, तो मैं बात करूं किसके बारे में, एरिया ऑफ द क्वाड्रिलेटरल के बारे में। देखिए एरिया ऑफ द बात करूं यहाँ पर किसके बारे में, क्वाड्रिलेटरल्स के बारे में बात करूं यहाँ पर, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है जरा बात करें तो वो होता है आपके पास one by two height into, yes यहाँ पर बात करें वन बाई टू बेस, या फिर आप इसे डायमीटर बोल सकते हैं, हाइट नहीं, one by two base into, yes base बोल सकते हैं यहाँ पर, या फिर इसे डायगोनल्स भी बोल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डायगोनल बोलूंगा, डायगोनल्स इनटू हाइट वन प्लस यहाँ पे बात करते हैं height two, yes height one plus height two. अब ये हाइट वन है, हाइट टू क्या है, तो ये जो थर्टीन आपको दिख रहा है यहाँ से यहाँ तक की, ये आपके लिए हाइट वन हो जाएगी। इसकी बात करूँ तो ये आपके लिए क्या हो जाएगी, हाइट टू हो जाएगी। आप दोनों में से कोई भी एक अपनी हाइट मान सकते हैं। बात करें डी के लिए, तो डी आपके लिए क्या रोल करेगी, डायगोनल का रोल करेगी। तो ये आपके लिए क्या है, यहाँ पर बात करें तो ये डायगोनल डी है। क्लियर हो गया यहाँ पर। आप क्या करें, इस फॉर्मूले के अंदर पुट करना है और रिजल्ट निकालना है, तो लिखा है यहाँ पर देखिए one by two as it is अपनी जगह है। यहाँ पर डी की बात करूँ तो आपके पास कितना है, ट्वेंटी फोर है, क्लोज इंटू ब्रैकेट की बात करें यहाँ पर H one plus H two आपके लिए कितना है, थर्टीन प्लस एट है आपके पास। यस, यहाँ पे कितना है, थर्टीन इंटू आपके पास कितना हो गया, यहाँ बात करें एट हो चुका है। अब मेन इंपॉर्टेंट है यहाँ पर यूनिट के बारे में, क्योंकि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं एरिया से रिलेटेड, तो एरिया से रिलेटेड बात करें तो एरिया में यूनिट की जरूरत है। तो यूनिट आपके पास देखिए मीटर मीटर सब जगह मीटर चल रहा है, तो एरिया की जो यूनिट हो जाएगी वो आपके पास क्या हो जाएगी, मीटर स्क्वायर हो जाएगी। क्लियर। अब जरा देखिए इसके सोल्यूशन के लिए, तो देखिए टू वन जा टू हो गया और टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो यहाँ से आ गया आपके पास ट्वेल्व, मल्टीप्लाई करें यहाँ पर थर्टीन प्लस एट, अच्छा थर्टीन प्लस एट है आपके पास यहाँ पर, यस थर्टीन प्लस कितना है आपके पास यहाँ पर एट है। थर्टीन प्लस एट की बात करें यहाँ पर तो आपके लिए कितना हो गया जरा बात करें, ये हो गया ट्वेंटी वन।
यस, यहाँ कितना हो गया, 21 हो चुका है। यूनिट की बात करें तो यूनिट आपके पास क्या है, आपके पास मीटर स्क्वायर है। क्लियर, मल्टीप्लाई करें तो देखिए 21 इंटू ट्वेल्व किया जा रहा है। देखिए टू वन जा टू और टू टू जा आपके पास क्या हो गया, फोर हो गया, वन वन जा वन एंड टू। यस, बात करूँ यहाँ पे टू, देन आपके पास हो जाएगा फोर और वन हो जाएगा फाइव, देन आपके पास हो गया टू। तो आपका जो रिजल्ट निकल के आया है वो कितना है, टू फाइव टू एंड इसमें हो गया मीटर स्क्वायर में। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर। तो इस तरह से आप अपना जो रिजल्ट है वो यहाँ पर निकाल सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा किस तरह से रिजल्ट निकालना है। ओके, तो ये क्वेश्चन है बहुत सिंपल है और यहाँ पर इसका जो एरिया निकालने का जो तरीका है वो मैं आपको लास्ट वाले वीडियो लेक्चर्स के अंदर कवर अप कर चुका हूँ। बढ़े आगे यहाँ पर तो देखें, चलो यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है जरा डिस्कस कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, बोला है the diagonals of the rhombus, यह समय यहाँ पर रोम्बस बोला है आर 7.5 सेंटीमीटर बोला है यहाँ पर, एंड यहाँ पे 12 सेंटीमीटर बोला है, मतलब आपको दोनों डायगोनल्स दे रखी है आपको यहाँ पर। हमें क्या निकालना है, फाइंड इट्स एरिया, मतलब हमें इसका एरिया निकालना है। तो देखिए इसका एरिया कैसे निकाल सकते हैं जरा उसकी बात करूं तो यहाँ पे बात करें तो बेसिकली बात करें यहाँ पर देखिए आपके पास रोम्बस दे रखा है और रोम्बस की दोनों डायगोनल्स दे रखी है। देखिए रोम्बस के केसेस के अंदर हमने एक चीज को नोटिस किया था यहाँ पर, जब हमने रोम्बस के बारे में डिस्कस किया था, हमारे जब इस चैप्टर्स के बारे में डिस्कस कर रहे थे क्वाड्रिलेटरल्स चैप्टर्स के बारे में, तो रोम्बस के चैप्टर्स के अंदर हमने एक चीज देखी थी कि रोम्बस जो होता है उसके अंदर जो डायगोनल्स आप यहाँ पर देखते हैं वो एक दूसरे को क्या करती है, परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करती है। यस, रोम्बस के अंदर क्या करती है, आपके पास बात करें यहाँ पर आपके पास जो डायगोनल्स होती है वो परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करती है। अब जरा बात करें यहाँ पर तो आपके पास दो डायगोनल्स है, यहाँ पर बात करें एक ये वाली जो डायगोनल्स है इसका नाम आपके पास क्या है, डी वन है। इसकी बात करूँ तो ये आपके लिए क्या हो जाएगी, डी टू हो जाएगी। ये दोनों क्या है, बाइसेक्ट कर रही है इक्वल इक्वल पार्ट के अंदर, प्लस यहाँ पे परपेंडिकुलर भी है। तो यहाँ पे आपको D one and D two दोनों की वैल्यू दे रखी है। यस, यहाँ पे बात करें तो D one and D two दोनों की वैल्यू दे रखी है। अब हमें क्या निकालना है, इसका एरिया निकालना है। तो इसका फॉर्मूला हमने डायरेक्ट स्टडी किया था। यस, तो हमने क्या देखा था यहाँ पर एरिया ऑफ, यस मैं बात करूं एरिया ऑफ, आप क्या बात करें यहाँ पर रोम्बस की बात करूं यहाँ पर, तो एरिया ऑफ द रोम्बस आपके पास क्या होता है, one by two D one into D two. Yes, one by two D one into क्या होता है आपके पास, डी टू होता है। अब जरा बात करें यहाँ पर देखिए one by two as it is रहेगा। डी वन की बात करें तो देखिए यहाँ पर डी वन की वैल्यू कितनी रखी है, सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है। देखिए diagonals of rhombus are seven point five centimetre and twelve centimetre. तो देखिए डी वन की वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर आपका क्या है, सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है, तो सेवन पॉइंट फाइव हो गया। मल्टीप्लाई करना है आपको किसके साथ, यहाँ पर ट्वेल्व के साथ करना है। क्लियर, ओके। अब यहाँ पे बात करते हैं यूनिट के लिए, तो यूनिट आपके पास कितनी है जरा बात करें तो यूनिट आपके पास किसमें चल रही है, सेंटीमीटर में चल रही है। तो यहाँ पर यूनिट क्या हो जाएगी, सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। क्लियर, अब देखिए कैंसिल आउट करें, देखिए टू वन जा टू, टू सिक्स आपके पास क्या हो गया यहाँ पर ट्वेल्व हो गया। यस, टू सिक्स क्या हो गया, ट्वेल्व हो गया। अब हम मल्टीप्लाई करना चाह रहे हैं यहाँ पर, देखिए फाइव सिक्स कितना होता है थर्टी, थर्टी का जीरो कैरी लग गया आपके पास यहाँ पे थ्री। ओके, सिक्स सेवन की बात करूँ यहाँ पर, तो हो गया आपके पास 42, 42 प्लस थ्री की बात करें तो 45 हो चुका है। ओके, तो यहाँ पे कितना हो गया, 45 हो चुका है। बात करना है पॉइंट वन नंबर के बाद, तो मैंने वन नंबर के बाद क्या लगा दिया है, पॉइंट लगा दिया। क्लियर। उसके बाद देखिए यूनिट की बात करूँ तो यूनिट आपके पास किसमें है, सेंटीमीटर में, तो मैंने सेंटीमीटर स्क्वायर लगा दिया यहाँ पर। ओके, चलो यहाँ पर तो इस तरह से आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर निकल जाएगा। आई थिंक क्लियर समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से फॉर्मूला लगाने हैं एरिया प्रॉपर्टीज के अंदर। बहुत सिंपल क्वेश्चन होता है यहाँ पर। यस, आप सिंपल सा आपको जो डायग्राम दे रखा है उस डायग्राम को बनाएं, उसके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन दे रखी है वो इंफॉर्मेशन लिखें, उसके बाद आपका जो रिजल्ट है वो आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। क्लियर। बढ़े आगे यहाँ पर, तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए अगला जो क्वेश्चन है उसको जरा स्टडी करते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये रहा, लिखा है यहाँ पर find the area of the rhombus whose the side is equal to 5 centimetres है and the whose the altitude is equal to 4.8 centimetres है। If one of the diagonals is the 8 centimetre long, find the length of the other diagonals. मतलब आपको अदर जो डायगोनल्स है वो भी निकालनी है, प्लस यहाँ पर हमें इसका क्या निकालना है, एरिया निकालना है। क्लियर। देखिए रोम्बस की बात करूं यहाँ पर, तो रोम्बस के केसेस के अंदर, तो रोम्बस के केसेस के अंदर बात करें तो आपका जो रोम्बस है वो कुछ इस तरह से बनेगा आपके पास यहाँ पर। ओके, मैं यहाँ पर रैंडमली कोई रोम्बस बना रहा हूँ यहाँ पर। उसके बाद करें यहाँ पर इसकी डायगोनल्स भी बना लेते हैं, तो ये इसकी क्या होगा, यहाँ पर बात करें डायगोनल्स हो चुकी है यहाँ पर कुछ इस तरह से। ओके, अब आपके पास देखिए यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन दे रखी है हम उन इंफॉर्मेशन का यूज करेंगे और उसके बाद इसका रिजल्ट निकालेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर find the area of the rhombus whose the side is equal to 5 centimetre. तो आपके इसकी कोई भी एक साइड दे रखी है, जस्ट लाइक मैं बात करता हूँ, ये आप इसकी साइड मान लीजिए। यस, यहाँ पर मान लेते हैं ये साइड हो गई इसकी 5 सेंटीमीटर हो गई यहाँ पर, and whose altitude is equal to 4.8 centimetre. मतलब यहाँ से इसके ऊपर क्या डाल रखी है, एक एल्टीट्यूड डाल रखी है। जस्ट लाइक आप मान लीजिए कुछ इस तरह से होगा, यहाँ पर एल्टीट्यूड के मान लेते हैं। यस, ये एल्टीट्यूड मान लेते हैं यहाँ पर। ओके, यहाँ 90 डिग्री बना लेता हूँ तो एल्टीट्यूड हो जाएगी। क्लियर। और ये एल्टीट्यूड कितनी है, 4.8 सेंटीमीटर है। यस, ये आपके पास क्या है, 4.8 सेंटीमीटर आपके पास दे रखी है। क्लियर। इसके बाद उसने बोला है कि वन ऑफ द डायगोनल्स आपके पास कितनी है, 8 सेंटीमीटर है। ये जो आपके पास एक डायगोनल्स आप देख पा रहे हैं ये आपके पास कितनी है, 8 सेंटीमीटर यहाँ पे गिवन है। क्लियर। आपको जो दूसरी डायगोनल्स है वो भी निकालनी है। देखिए यदि मैं इस डायगोनल्स के थ्रू इसका यहाँ पर एरिया फाइंड आउट नहीं करना चाहता, यहाँ पर मैं सिंपल सा पैरेललोग्राम्स के अंदर से एरिया निकालना चाहूंगा, तो पैरेललोग्राम के केसेस के अंदर आप इसका एरिया कैसे निकालते हैं, यहाँ पर बेस इंटू हाइट से निकालते हैं। और हाइट क्या चीज होती है, तो जो बेस के ऊपर परपेंडिकुलर डाला हुआ होता है वही उसकी क्या कहलाती है, हाइट कहलाती है। तो मैं बात करूं यहाँ पे एरिया ऑफ द रोम्बस के बारे में। यस, मैं फर्स्ट बात करूं यहाँ पे किसके बारे में, एरिया ऑफ, यस मैं बात करूं रोम्बस के बारे में बात करूं यहाँ पर, तो एरिया ऑफ द रोम्बस आप क्या लिखेंगे यहाँ पर बेसिकली, तो आप लिख देंगे यहाँ पर बेस इंटू हाइट लिख देंगे। यस, यहाँ पर क्या क्या लिखेंगे, बेस इंटू हाइट कर देंगे। देखिए बेस की वैल्यू की बात करें तो बेस यहाँ पर आप कितनी मानेंगे, 5 सेंटीमीटर को अपना बेस मान लेंगे। तो ये 5 सेंटीमीटर आपका बेस हो गया। हाइट की बात करें तो वो आपके पास कितना है, 4.8 हो गया यहाँ पर। और दोनों का मल्टीप्लिकेशन के बाद देखिए यूनिट की बात करें, यूनिट यहाँ पे सेंटीमीटर चल रही है, यहाँ पे भी सेंटीमीटर चल रही है, सब जगह सेंटीमीटर चल रही है। देन आपके पास क्या हो जाएगा, यहाँ पर सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर। अब मल्टीप्लाई करें तो देखिए फाइव एट जा कितना हो गया, यहाँ पे बात करें फाइव एट जा हो गया फोर्टी, फोर्टी का जीरो कैरी लग गया आपके पास कितना, फोर लग गया यहाँ पर, फाइव फोर जा कितना हो गया यहाँ पर बात करें ट्वेंटी, ट्वेंटी और फोर कितना हो गया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी और फोर कितना हो गया यहाँ पर ट्वेंटी फोर हो गया। तो ट्वेंटी फोर आपके पास क्या हो गया यहाँ पर बात करें सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया, ये इसका एरिया हो गया। क्लियर। अब जरा बात करें हमें यहाँ पर इसकी दूसरी डायगोनल्स कैसे निकाल पाएंगे। तो देखिए रोम्बस का एरिया का निकालने का जो फॉर्मूला है वो हमारे पास एक और है, वो क्या है आपके पास यहाँ पर बात करें one by two into diagonals. Yes, आपके पास क्या होता है one by two into diagonals into diagonals, मतलब आपके पास जो दोनों डायगोनल्स हैं उनका मल्टीप्लीकेशन इज इक्वल टू आपके पास क्या होता है यहाँ पर बात करें वन बाई टू करते हैं उसका, तो आपके पास क्या निकलता है रोम्बस का एरिया निकलता है। तो बात करते हैं एक और तरीके से रोम्बस का एरिया निकाल रहा हूँ। यस, मैं बात करूं यहाँ पर किसके बारे में, एरिया ऑफ, यस मैं बात करूं किसके बारे में, एरिया ऑफ रोम्बस के बारे में बात की जाए यहाँ पर, तो एरिया ऑफ द रोम्बस आप क्या लिखते हैं यहाँ पर one by two D one into D two. Yes, आप क्या लिखते हैं one by two D one into D two. देखिए हम इसी फॉर्मूले का यूज करेंगे और इसी फॉर्मूले का यूज करते हुए हम दूसरी डायगोनल्स को भी निकालेंगे। देखिए एरिया ऑफ द रोम्बस अभी आपने निकाला 24 सेंटीमीटर स्क्वायर है। देखिए एरिया जो होता है वो किसी भी केसेस के अंदर आपके पास चेंज नहीं होता है, आप चाहें किसी भी और तरीके से फॉर्मूले से निकालें। देखिए आप चाहें इसके अंदर चाहे जितने ट्रायंगल बना लें और ट्रायंगल के एरिया से निकालें आप इसका फॉर्मूला, इसका एरिया, या फिर बात करें आप डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करते हुए निकालें, तब भी आपके पास दोनों केसेस के अंदर जो एरिया निकलने वाला है वो एकदम क्या निकलने वाला, सेम ही निकलने वाला, कोई चेंजेस नहीं आएगा। क्लियर। तो चाहे आप यहां से एरिया निकालें चाहे इस वाले फॉर्मूले से एरिया निकालें, दोनों केसेस के अंदर क्या होता है एरिया का जो यहाँ पे रिजल्ट होता है वो सेम आता है। तो बात करूं एरिया ऑफ द रोम्बस अभी हमने कितना निकाला 24, तो ये हो गया 24 इज इक्वल टू मैं बात करूं देखिए वन बाई टू, एक डायगोनल्स की जो वैल्यू है वो आपको गिवन है, वो कितनी है आपके पास बात करें यहाँ पर 8 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे बात करूंगा कितने हो गए 8 हो गया, इंटू बात करें यहाँ पर हो गया आपके पास एक्स। क्लियर। अब यहाँ से आपको वैल्यू निकालनी है तो निकाले देखिए यहाँ पर, निकाले यहाँ पर, तो देखिए आप कैसे निकाल सकते हैं जरा देखिए यहाँ पर। तो देखिए आप यहाँ पर कह रहे हैं मल्टीप्लाई करवा दें और इसको डिवाइड करवा दें, एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं हम सिंपल सी। तो एक्स इज इक्वल टू आप क्या लिखेंगे यहाँ पर 24 इंटू क्या करेंगे 2 कर देंगे और डिवाइड में आप क्या लगा देंगे 8 लगा देंगे। क्लियर। यहाँ से आपके पास एक्स आ जाएगा और वो भी किस में आएगा जरा बात करें तो यहाँ पर देखिए सारी चीजें किस में चल रही है, सेंटीमीटर में चल रही है। देन जो इसका रिजल्ट भी आपको क्या मिलेगा यहाँ पर सेंटीमीटर में मिलने वाला है। यस, टू वन जा टू, उसके बाद बात करें टू फोर जा क्या हो गया यहाँ पर एट हो गया। ओके, उसके बाद बात करें आपके पास देखिए फोर वन जा फोर सिक्स आपके पास कितना हो गया ट्वेंटी फोर हो गया। तो एक्स इज इक्वल टू आपके पास कितना आ गया यहाँ पर बात करें सिक्स सेंटीमीटर आ चुका है। तो आपका जो दूसरी डायगोनल्स है वो भी आपको क्या मिल चुकी है यहाँ पर रिजल्ट मिल चुका है। आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका। देखिए यहाँ पर हमने एक कंसेप्ट देखा है यहाँ पर कि आप जो एरिया है वो किसी भी तरीके से निकालें, आप चाहे ये वाला फॉर्मूला निकालें, चाहे ये वाला फॉर्मूला निकालें, चाहे आप एरिया ऑफ द ट्रायंगल से निकालें, यहाँ पर सारे एरिया ऑफ द ट्रायंगल को ऐड करके निकालें, आपके पास जो फाइनलाइज रिजल्ट बनता है, यस ये जो आपके पास एरिया का जो रिजल्ट आता है फाइनलाइज, वो आपके पास ऑलवेज एंड ऑलवेज क्या आएगा यहाँ पर सेम आने वाला है। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर? तो इस तरह से अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। आई थिंक क्लियर समझ में आ चुका होगा यहाँ पर। ओके, तो अब हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो लेक्चर्स के अंदर, जहां पर बेसिकली इसके आगे वाले जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। क्लियर? तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching this video.